दोस्तों एक बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, national health mission में एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकली है दोस्तों। लगभग दस हज़ार से ज़्यादा पदों पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी निकली हुई है। ये कॉन्ट्रैक्ट एक साल का हो दोस्तों, एक साल कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी निकली हुई है। मैं यहाँ पे पढ़ के दिखा देता हूँ, ये नोटिफिकेशन है national health mission का। मैं इसका वेबसाइट भी बता दूंगा, ये ओरिजिनल नोटिस है दोस्तों। यहाँ पे पहले नंबर पे है मैटरनल हेल्थ के लिए निकला हुआ है और इसका पोजीशन जो मिलेगा ए एन एम मिलेगा और इसमें क्वालिफिकेशन चाहिए दो साल का certified diploma in auxiliary nursing and midwife by any recognise institute से चाहिए दोस्तों। अप्रूव्ड बाय नर्सिंग काउंसिल होना चाहिए और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा होना चाहिए और registration from state nursing council के द्वारा होना चाहिए। इसमें टोटल वैकेंसी सात हज़ार एक सौ निन्यानवे दोस्तों। और दूसरे नंबर पे पोजीशन है स्टाफ नर्स का, इसमें क्वालिफिकेशन चाहिए डिप्लोमा नर्सिंग एंड मिडवाइफरी में चाहिए या फिर बीएससी चाहिए दोस्तों नर्सिंग में। ये आप पूरा नोटिफिकेशन आप पढ़ सकते हैं दोस्तों। इसमें टोटल एक हज़ार एक सौ अट्ठाईस पद हैं और इसमें बीस हज़ार सैलरी दिया जाएगा और इससे पहले वाले में बारह हज़ार दिया जाएगा। और तीसरे नंबर पे है ओटी टेक्नीशियन, इसमें क्वालिफिकेशन बैचलर ऑफ साइंस चाहिए और ऑपरेशन थिएटर चाहिए और इसमें और में दिया गया है डिप्लोमा होना चाहिए और एक ईयर का डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में होना चाहिए और इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा मांगा गया है दो साल का मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल का और इसमें बीस हज़ार सैलरी मिलेगा, दो सौ छियासी वैकेंसी है। और चौथे नंबर पे है स्टाफ नर्स का वैकेंसी, इसमें क्वालिफिकेशन डिप्लोमा चाहिए जनरल नर्सिंग पे एंड मिडवाइफरी में और, और में दिया है इसके अलावा बीएससी नर्सिंग होना चाहिए और इसमें पंद्रह पोस्ट है, अठारह हज़ार सैलरी मिलेगा। और पाँचवें नंबर में चाहे स्टाफ नर्स का ही है चाइल्ड हेल्थ में, इसमें क्वालिफिकेशन डिप्लोमा चाहिए जनरल नर्सिंग में एंड मिडवाइफरी चाहिए और, और में दिया है बीएससी होना चाहिए नर्सिंग में, एक सौ सतहत्तर पोस्ट है और अठारह हज़ार मिलेगा इसमें। और उसके बाद है फिर स्टाफ नर्स का है, चाइल्ड हेल्थ का ही है, इसमें क्वालिफिकेशन डिप्लोमा चाहिए जनरल नर्सिंग में और बीएससी चाहिए और में सेम ही है, इसमें अठारह हज़ार मिलेगा। और उसके बाद सातवें नंबर पे सीनियर लैब टेक्नीशियन का निकला हुआ है, इसमें क्वालिफिकेशन बीएससी चाहिए बायोटेक्नोलॉजी के साथ विथ डीएमएलटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए और या फिर बीएससी होना चाहिए माइक्रोबायोलॉजी के साथ विथ डीएमएलटी होना चाहिए या फिर बीएससी होना चाहिए या डीएमएलटी या फिर उसके बराबर किसी सब्जेक्ट में होना चाहिए। इसमें पच्चीस हज़ार मिलेगा दोस्तों, एक पोस्ट है। और उसके बाद लैब टेक्नीशियन का निकला हुआ है, क्वालिफिकेशन इंटर इंटरमीडिएट चाहिए या फिर डिप्लोमा चाहिए या सर्टिफाइड कोर्स चाहिए मेडिकल लेबोरेटरी में या फिर उसके बराबर कोई होना चाहिए और सत्रह हज़ार मिलेगा दोस्तों, नौ पोस्ट है। और उसके बाद यहाँ पे लैब टेक्नीशियन डिवीज़न लेवल का है, इसमें क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट होना चाहिए और डिप्लोमा मांगा गया और सर्टिफाइड कोर्स होना चाहिए मेडिकल लेबोरेटरी में, नौ पोस्ट है दोस्तों, बीस हज़ार सैलरी मिलेगा।
और इसमें देख सकते हैं, और उसके बाद जी एन एम का पोस्ट है, इसमें क्वालिफिकेशन जनरल नर्सिंग होना चाहिए, डिप्लोमा डिप्लोमा होना चाहिए जनरल नर्सिंग में। उसके बाद बी एस सी होना चाहिए नर्सिंग में। दो सौ पाँच पोस्ट है, अठारह हज़ार सैलरी मिलेगा। और अगला है दोस्तों इसमें लैब टेक्नीशियन का है, इसमें क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट होना चाहिए या फिर डिप्लोमा या सर्टिफाइड कोर्स मेडिकल में होना चाहिए। दो सौ पाँच पोस्ट है, अठारह हज़ार मिलेगा। और उसके बाद होता है तो स्टाफ नर्स का ही वैकेंसी है दोस्तों, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए है। तो इसमें डिप्लोमा होना चाहिए जनरल नर्सिंग में एंड मिडवाइफरी होना चाहिए या फिर बीएससी होना चाहिए जनरल नर्सिंग में। अठारह हज़ार सैलरी मिलेगा, दो सौ चालीस वैकेंसी है। और उसके बाद है फिजियोथेरेपिस्ट का वैकेंसी निकला हुआ दोस्तों, इसमें बैचलर डिग्री चाहिए फिजियोथेरेपी में या फिर दो ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए हॉस्पिटल में। और चालीस पोस्ट है, इसमें बीस हज़ार सैलरी मिलेगा दोस्तों। इसके बाद है लैब टेक्नीशियन का बहुत बड़ा पोस्ट है दोस्तों, दस हज़ार पदों पे वैकेंसी निकला हुआ, इसलिए बहुत सारे पोस्ट अलग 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 डिस्ट्रिक्ट वाइज निकाले गए हैं। तो मैं पूरा पढ़ के दिखा देता हूँ ताकि आपको फिर से नोटिफिकेशन देखना ना पड़े। आप डायरेक्ट वेबसाइट पर विजिट करके अप्लाई कर सकते हैं, यहीं से आप देख लीजिए, सारा कुछ सुन लीजिए। यहाँ क्वालिफिकेशन इसके दिया गया है, लैब टेक्नीशियन का चौदह नंबर का पोस्ट है और इसमें इंटरमीडिएट होना चाहिए टेन प्लस टू में, या फिर डिप्लोमा होना चाहिए मेडिकल लेबोरेटरी में, या फिर एक्सपीरियंस होना चाहिए दो साल का। और इसमें छः पोस्ट है, ग्यारह हज़ार सैलरी मिलेगा। और उसके बाद स्टाफ नर्स का है अर्बन हेल्थ के लिए, इसमें सर्टिफाइड डिप्लोमा होना चाहिए जनरल नर्सिंग में या फिर मिडवाइफरी होना चाहिए और और उसमें गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड अप्रूव्ड काउंसिल से मतलब जनरल नर्सिंग होना चाहिए। इसमें इकसठ पोस्ट है, अठारह हज़ार सैलरी मिलेगा, लगभग आपको अठारह हज़ार मिनिमम पे मिल ही जाएगा। और उसके बाद है हाँ पैरामेडिस्ट का है, उसके इसमें क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट होना चाहिए दोस्तों, सब में इंटरमीडिएट होना चाहिए दोस्तों। और किसी किसी में डिप्लोमा होना चाहिए, किसी में इंटरमीडिएट होना चाहिए, किसी में मेडिकल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, इस तरह से होना चाहिए, तभी आप वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बाईस पोस्ट है, अठारह हज़ार सैलरी मिलेगा। उसके बाद है लैब टेक्नीशियन का है, लैब टेक्नीशियन का भी बहुत सारा निकला हुआ है। इसमें क्वालिफिकेशन चाहिए सर्टिफाइड डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए लेबोरेटरी में, और इसमें तेरह हज़ार मिलेगा, चौवालीस पोस्ट है। उसके बाद ए एन एम का पोस्ट निकला हुआ है, इसमें qualification certified diploma in nursing में होना चाहिए या मिडवाइफरी होना चाहिए। इसमें डेढ़ सौ पोस्ट है, दस हज़ार सैलरी मिलेगा। और उसके बाद नर्सिंग सेल में है, क्वालिफिकेशन बीएससी नर्सिंग होना चाहिए या एमएससी नर्सिंग होना चाहिए, और इसमें एक्सपीरियंस तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए labour and delivery delivery work में। और इसमें छत्तीस हज़ार सैलरी मिलेगा, चौंतीस पोस्ट है, अच्छा पोस्ट है। उसके बाद यहाँ पे स्टाफ नर्स का निकला हुआ है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में, और इसमें बैचलर डिग्री होना चाहिए नर्सिंग में या फिर डिप्लोमा होना चाहिए जनरल नर्सिंग में या मिडवाइफरी।
Register under general council of India में रजिस्टर होना चाहिए और कम से कम इसमें दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए हॉस्पिटल में। अगर हॉस्पिटल हम दो साल काम किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। अठारह पोस्ट है, तीस हज़ार सैलरी मिलेगा। उसके बाद होता है स्टाफ नर्स का है, इसमें बैचलर डिग्री चाहिए दोस्तों नर्सिंग में, और या फिर चाहिए डिप्लोमा चाहिए जनरल नर्सिंग में, या मिडवाइफरी चाहिए। और इसमें एक सौ तिरपन पोस्ट है, बीस हज़ार सैलरी मिलेगा। उसके बाद लैब टेक्नीशियन का निकला हुआ है, क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट चाहिए या फिर डिप्लोमा चाहिए, सर्टिफाइड कोर्स चाहिए या बीएससी चाहिए मेडिकल में, और इसमें पंद्रह हज़ार मिलेगा, चार पोस्ट है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट पैरामेडिस्ट का है, तो बैचलर डिग्री चाहिए, फार्मालोको फार्माकोलॉजी में चाहिए, इसमें अठारह हज़ार मिलेगा और सत्रह पोस्ट है। इसके बाद यहाँ पे ओटी टेक्नीशियन का है, बैचलर ऑफ साइंस चाहिए इन थिएटर पे और टेक्नोलॉजी पे, और इसमें सोलह हज़ार मिलेगा, नौ पोस्ट है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्थल्मिक असिस्टेंट का निकला हुआ है, इसमें क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी के साथ चाहिए, या फिर विथ डिप्लोमा भी होना चाहिए ऑप्थेल्मिक ऑप्थेल्मिक में असिस्टेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन से होना चाहिए। इसमें तीन पोस्ट है, बारह हज़ार मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पे स्टाफ नर्स का है, बैचलर डिग्री होना चाहिए नर्सिंग में, डिप्लोमा होना चाहिए या जनरल नर्सिंग में, या फिर मिडवाइफरी होना, सत्तर पोस्ट है, तीस हज़ार मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पे नर्स इंचार्ज का वैकेंसी है, उसमें इसमें क्वालिफिकेशन जनरल बैचलर डिग्री चाहिए नर्सिंग में, या डिप्लोमा चाहिए जनरल नर्सिंग में, या मिडवाइफरी में रजिस्टर रजिस्टर होना चाहिए under nursing council of India पे, और should have a valid R N R M number होना चाहिए। इसमें बत्तीस हज़ार मिलेगा, पाँच पोस्ट है दोस्तों। इसका मोड ऑफ सिलेक्शन दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा हुआ लिखा गया, after screening screening process of all eligible candidate based on the T O R shall be invited for written test examination. तो इसमें स्क्रीन टेस्ट लिया जाएगा दोस्तों सबसे पहले, उसके बाद स्क्रीनिंग टेस्ट में पास होने के बाद आपको रिटन टेस्ट लिया जाएगा दोस्तों। इसमें रिजर्व कैटेगरी के लिए अनरिजर्व कैटेगरी जनरल के लिए तैंतीस परसेंट लाना होगा, और बी सी के लिए तीस और एस टी एस सी के लिए चौबीस परसेंट लाना होगा दोस्तों। इसमें एज लिमिट अठारह से चालीस जनरल के लिए, ओ बी सी के लिए अठारह सौ तैंतालीस है, अठारह से तैंतालीस और एस टी एस सी के लिए अठारह से पैंतालीस दिया गया दोस्तों। और इसमें एज रिलैक्सेशन भी देख सकते हैं, अनरिजर्व के लिए अठारह से पचास है, ओ बी सी के लिए अठारह से तिरपन है और एस टी एस सी के लिए अठारह से पचपन है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे लास्ट लास्ट डेट इसका दिया गया है, सात जनवरी तक अप्लाई कर सकते हैं, लास्ट डेट बारह बजे तक अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो रिटन टेस्ट होगा दोस्तों यहाँ पे बीस जनवरी को संडे को होगा दोस्तों। तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है अभी, कम से कम एक महीना का टाइम है दोस्तों। अभी ट्वेंटी वन दिसंबर चल रहा है तो एक महीने का टाइम है। तो अब इसको अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों इस वेबसाइट पे विजिट करके। मैं इस वेबसाइट पे विजिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे एक मिनट रुक जाइए, यहाँ पे वेबसाइट पे खुल जाएगा वेबसाइट पे। तो आप देख सकते हैं किस तरह से वेबसाइट ओपन हो जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वेबसाइट ओपन हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे requirement of ten thousand contractual basis, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए।
तो यहाँ पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो ये फॉर्म खुल के आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। या यहाँ पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा या ऑलरेडी रजिस्टर है तो कर सकते हैं। यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा तो ये फॉर्म खुल जाएगा, ये फॉर्म भरिएगा, उसके बाद अप्लाई ऑनलाइन कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हो सकता है। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। इस प्रकार की REGULAR वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि REGULAR अपडेट आपको मिलता रहे।
तो दोस्तों हंसते रहिए और हंसाते रहिए और डेली हमारा वीडियो सुबह छः से लेकर नौ बजे के बीच पाते रहिए। तो जय हिंद।